पिछले सप्ताह के bazar ke star कार्यक्रम में हमने गणना की थी कि मेष और तुला राशि में गुरु और मंगल का समसप्तक योग बाजार के लिए पॉजिटिव रहेगा और हमें बाजार में गिरावट थमती हुई नजर आएगी। और बाजार ने पिछले सप्ताह हमारी गणना के मुताबिक ही बिहेव किया और निफ्टी में हमें करीब सवा फीसदी की तेजी देखने को मिली है। इस सप्ताह सूर्य बुध की कन्या राशि से निकलकर शुक्र की तुला राशि में गोचर करना शुरू करेंगे, जबकि ट्रेड की वजह से ग्रह बुध अपनी उच्च राशि कन्या से निकलकर तुला राशि में गोचर करना शुरू करेंगे। इस प्रकार ये दोनों ग्रह पहले से तुला राशि में गोचर कर रहे मंगल के साथ त्रिग्रही योग बनाएंगे और ये त्रिग्रही योग 6 नवंबर तक चलेगा और 6 नवंबर को बुध राशि परिवर्तन करके मंगल की वृश्चिक राशि में गोचर करना शुरू करेंगे। इस समय केतु का गोचर भी तुला राशि में हो रहा है और इस लिहाज से मंगल, बुध, सूर्य तीनों राहु केतु से पीड़ित हो जाएंगे और बुध इनमें सबसे ज्यादा पीड़ित होंगे क्योंकि मंगल, केतु और सूर्य तीनों ही पाप ग्रह हैं। बुध के पीड़ित होने का बाजार पर निगेटिव असर देखने को मिल सकता है, लिहाजा बाजार में पोजीशन बनाते वक्त सावधानी जरूरी है। 16 अक्टूबर को चंद्रमा राहु केतु में रहेंगे और चंद्रमा राहु के स्वाति नक्षत्र में गोचर करेगा। ये स्थिति बाजार के लिए अच्छी नहीं है। निवेशक कंफ्यूज्ड नजर आएंगे और विदेशी प्रभाव की वजह से बाजारों में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। 17 अक्टूबर को चंद्रमा गुरु के विशाखा नक्षत्र में गोचर करेंगे। इसमें हमें बाजार संभलता हुआ नजर आएगा और बैंकिंग और वित्तीय कंपनियों के शेयरों में तेजी देखने को मिल सकती है। 18 अक्टूबर को चंद्रमा शनि के अनुराधा नक्षत्र में गोचर करेंगे। इससे हमें बाजार में सुस्ती देखने को मिल सकती है। हालांकि इस दौरान मेटल से संबंधित कंपनियों के शेयरों में तेजी का रुझान देखने को मिल सकता है। 19 अक्टूबर चंद्रमा बुध के ज्येष्ठ नक्षत्र में गोचर करेंगे और बुध इस बीच राहु केतु एक्सिस में सूर्य मंगल के साथ युति में होंगे, लिहाजा हमें बाजार में दबाव देखने को मिल सकता है और सरकारी सेक्टरों में शेयरों में गिरावट देखने को मिल सकती है। 20 अक्टूबर को चंद्रमा केतु के मूला नक्षत्र में गोचर करेंगे। इससे हमें बाजार में उतार चढ़ाव देखने को जो मिलेगा। हालांकि इस दिन IT sector के शेयरों में अच्छा कारोबार हो सकता है।